Hi guys, this is Shakti from Conceptual. तो गाइस एक ट्रेडर है जिन्होंने मुझे कांटेक्ट किया, अपना ट्रेड मेरे साथ शेयर किया और पूछ रहे हैं कि क्या हो सकता है इसका। यहाँ पे इन्होंने पोजीशन ऑलरेडी बना ली है और इनकी पोजीशन नुकसान में है। तो गाइस मैं किसी को टिप्स और एडवाइस तो नहीं देता, पर हाँ आ, मैं ये जरूर बता सकता हूँ कि मैं क्या करता इस पर्टिकुलर सिचुएशन में। तो गाइस यहाँ पे देखिए, पहले इनका ट्रेड समझ लेते हैं। इन्होंने चार लॉट ले रखे हैं bank Nifty के अंदर। इन्होंने पुट साइड पे ट्रेड ट्रेड किया है, लॉन्ग साइड पे इन्होंने ट्रेड किया है। एक लॉट है इनका छत्तीस चार सौ की पुट में और तीन लॉट है इनके छत्तीस छः सौ की पुट में, और दोनों ही जगह इनको नुकसान हो रहे हैं। और गाइस नुकसान भी छोटा नहीं है, इनका नुकसान भी बड़ा। अगर पॉइंट वाइज देखोगे आप, छत्तीस चार सौ के पुट में इनका नुकसान है लगभग एक सौ सत्तर पॉइंट का, छत्तीस छः सौ के पुट में इनका नुकसान है दो सौ तीस, दो सौ चालीस पॉइंट का। तो पहली गलती तो इनकी ये है, इन्होंने इतना बड़ा नुकसान ले लिया, इतने बड़े पॉइंट्स का लॉस ले लिया, और यहाँ पे ये वेट कर रहे हैं, ये सोच रहे हैं कि मार्केट पलटेगी, Bank Nifty नीचे गिरेगा और इनको प्रॉफिट हो जाएगा। तो गाइस अगर मैं Bank Nifty की बात करूँ, Bank Nifty तो वीक ही नजर आता है, मतलब Bank Nifty ऊपर जाता हुआ मुझे नजर नहीं आता, पर कितना टूटेगा, टूटेगा नहीं टूटेगा, हम ये एजम्पशंस नहीं लगा सकते। अगर एक ट्रेड लिया, ट्रेड गलत चला गया तो वहाँ पे एग्जिट करना ही बनता है, पर यहाँ पे इन्होंने एग्जिट नहीं किया। अगर मैं 219 के भाव पे एंटर करता या 340 के भाव पे एंटर करता, पुट को खरीदता, तो वहां पे मेरा एक स्टॉप लॉस होता, छोटा सा स्टॉप लॉस, डिपेंडिंग कि मार्केट कैसी है, मैं स्कैल्पिंग करके चल रहा हूँ या फिर मैं रेगुलर ट्रेड ले रहा हूँ। अगर मैं रेगुलर ट्रेड लेता तो 219 वाली मेरा स्टॉप लॉस होता मैक्सिमम 40 पॉइंट का। स्कैल्पिंग करके चल रहा हूँ तो स्टॉप लॉस मेरा और छोटा हो जाता है ती, तीस पॉइंट के आसपास। तो गाइस स्टॉप लॉसेस को हमेशा छोटे रख के चला करो, इतना बड़ा तो नुकसान ही नहीं होना चाहिए। जहाँ पे आपने ट्रेड लिया, ट्रेड आपके अगेंस्ट गया, जहाँ पे तीन चार हज़ार का नुकसान होना होना चाहिए था, वहाँ पे इनका नुकसान जो है अभी तक इक्कीस हज़ार रुपये का हो चुका है। तो ये तो बात हो गई कि हमें ट्रेड लेने के बाद स्टॉप लॉस लगाना चाहिए। स्टॉप लॉस में मैं एग्जिट कर जाता अगर मेरे ट्रेड मेरे अगेंस्ट जाता, पर अब ये ट्रेड लिया जा चुका है, यहाँ पे स्टॉप लॉस नहीं था, अब इसका प्राइस ऑलरेडी काफी नीचे आ चुका है, तिरपन रुपये और 110 चल रहा है। देखो 110 तो स्टिल I can say वहां पे पचहत्तर सौ रुपये भी बचते हैं, पचहत्तर सौ आठ हज़ार रुपये के आसपास अभी बचते हैं। वहां पे एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के एग्जिट करना चाहिए अगर भाव और नीचे आ रहा है। पर दूसरी तरफ तिरपन वाली पुट है, तिरपन वाली पुट गाइस जनरली लोग इसको उठाते हैं जब उन्होंने हीरो और जीरो खेलना होता है। 25 वाली, 50 वाली, 75 वाली, ये हीरो और जीरो के लिए होता है जहां पे आप सोचते हो कि हाँ मार्केट नीचे गिर जाएगी, अगर मार्केट गिरी तो ठीक है, नहीं गिरी तो कोई बात नहीं, 75 पॉइंट से तो जाएंगे। यहाँ पे स्टॉप लॉस नहीं होता, यहाँ पे स्टॉप लॉस ऑलरेडी होता है क्योंकि आपके छोटे से पॉइंट जा रहे हैं, 50 पॉइंट, 60 पॉइंट, 70 पॉइंट, आपके छोटे से पॉइंट जा रहे हैं। तो छोटी स्ट्राइक प्राइसेस में stop loss I can understand कि हाँ ठीक है, नहीं भी लगाते, 50 60 70 वाली है, वहाँ पे लिमिटेड लॉस है, पर बड़ी स्ट्राइक प्राइस में स्टॉप लॉस लगाना चाहिए। और 110 पॉइंट जो है यहाँ पे अभी भी ये पॉइंट बच सकते हैं। अगर मार्केट नीचे दोबारा आपको मौका देगी तो आप फिर एंटर कर सकते हो। जो भी स्ट्रेटेजी यूज करते हो उसके हिसाब से आप देखो कि मार्केट आपके हिसाब से चल रही है, नहीं चल रही। मार्केट आपके अगर आपके हिसाब से दोबारा चलनी शुरू होगी, आपको कोई सिग्नल आएगा कि यहाँ से नीचे गिर सकते हैं, फिर से एंटर कर जाना।
तो गाइस अपॉर्चुनिटीज मार्केट में आती रह, आती रहती हैं। ये जरूरी नहीं है कि हम जो ट्रेड ले चुके हैं उसमें हमें नुकसान हो चुका है, नुकसान वहीं से रिकवर होना चाहिए। वहीं से रिकवर करने की सोचोगे तो नुकसान और बढ़ जाएगा। अभी मुझे ये नहीं पता कि यहाँ पे इन्होंने एवरेजिंग कर रखी है छत्तीस छः सौ की पुट में या नहीं। हो सकता है इन्होंने और भी ऊपर के भाव पे खरीदो, करते करते इन्होंने अपने लॉट बढ़ा ली और अब इनके तीन लॉट हो गए। यहाँ पे अब बड़ी गलती नहीं करनी, कई सारे ट्रेडर्स इसके बाद दूसरी गलती भी करते हैं कि यहाँ पे और क्वांटिटी खरीद ली, चल यार अब ठीक है, अब नुकसान तो हो रहा है, ये नुकसान जल्दी से रिकवर करने के लिए एवरेज प्राइस को नीचे ले आओ, यहाँ पे एवरेजिंग करना शुरू कर दो, तो वो भी एक बहुत बड़ी गलती होती है। तो गाइज सिर्फ और सिर्फ हमें स्टॉप लॉस लगाना है, स्टॉप लॉस को छोटा रखना है, इतना सही काम है जो एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनने के लिए ज़रूरी है। जहाँ पे आपने अपने लॉसेस को कंट्रोल कर लिया ना, आपको मार्केट में पैसा बनाने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि बड़े प्रॉफिट तो निकलते रहेंगे, छोटे प्रॉफिट भी आएंगे, बड़े प्रॉफिट भी आएंगे, उसके साथ साथ लॉसेज जो हैं वो छोटे रखने हैं, लॉसेज बड़े नहीं होने चाहिए। ये चीज़ हमेशा ध्यान रख के चलना। और यहाँ पे ये बता भी रहे आगे कोई टिप्स प्रोवाइडर ने कॉल दी थी, मतलब किसी के टिप्स पे काम कर लिया, किसी के टिप्स पे काम कर लिया। अब दिक्कत यही है टिप्स प्रोवाइडर्स के साथ, वो एक टिप देते हैं, अ, कहते हैं कि भाई ये छत्तीस चार सौ के पुट जो है दो सौ बीस का भाव चल रहा है, इसको खरीद लो। खरीद लिया, उसके बाद जैसे ही बीस तीस पॉइंट मिलते हैं फटाफट उनकी कॉल आती है कि भाई आपको तीस पॉइंट मिल रहा है, फटाफट से प्रॉफिट बुक करो। वो तीस पॉइंट में आपका प्रॉफिट बुक करा देते हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने ये चीज़ दिखानी होती है कि भाई देखो हम कितनी बढ़िया टिप्स देते हैं, कितने बढ़िया एडवाइस देते हैं, कितने बढ़िया हम कॉल जनरेट करते हैं, ताकि आपको कॉन्फिडेंस बढ़े उस चीज़ के ऊपर। पहले वो फ्री टिप्स देते हैं, फ्री टिप्स में एक दो चल गई, छोटे छोटे पॉइंट्स निकाल दिए, उसके बाद फिर, अ, बंदों को बोला जाता है कि भाई आपको अगर आगे भी रेगुलर हमसे टिप्स चाहिए, इस तरह की बेहतरीन टिप्स जिसमें आपके प्रॉफिट्स बन सकते हैं, तो आप हमें ज्वाइन करो, इतनी हमारी फीस है। और उसके बाद क्या होता है, अगला ट्रेड नहीं चलेगा, वहाँ पे नुकसान होगा, अ, नुकसान बीस पॉइंट का होगा, तीस पॉइंट का होगा, चालीस पॉइंट का होगा, तो कभी भी एग्जिट करने के लिए नहीं बोलेंगे वो। वो कहेंगे भाई अभी होल्ड करो, कोई बात नहीं, अभी मार्केट थोड़ा सा यहाँ पे कंसोलिडेट कर रही है, रिट्रेसमेंट आ रहा है, ये आ रहा है, वो आ रहा है, कुछ देर में दोबारा से ट्रेड जो आपके फेवर में जाएगा, आप प्रॉफिट में आ जाओगे, चिंता मत करो, डे एंड तक होल्ड करो। डे एंड पे आपका लॉस बढ़ के सौ पॉइंट का हो जाता है, फिर वो कहते हैं कि नेक्स्ट डे के लिए होल्ड कर लो। तो मेरे भाई समझ जाओ, ये गेम इस तरह से नहीं चलती है, छोटे लॉसेस की गेम है। नुकसान को छोटे से छोटा रखो, तब तक दिक्कत नहीं है। जहाँ पे आपने नुकसान बड़े लेने शुरू कर दिए, जहाँ पे आपने नुकसान को काटना बंद कर दिया, जहाँ पे आपने अपना स्टॉप लॉस नहीं लगाया, स्टॉप लॉस को ट्रेल नहीं किया, वहाँ पे प्रॉफिट नहीं बन पाएगा। चलिए ठीक है guys, all right, bye bye, take care of yourself and also please share your thoughts as well about this particular trade in the comment section. जो भी आपका थॉट है कि क्या करना चाहिए, मैं ये भी जानना चाहता हूँ कि आप नॉर्मली क्या करते हैं इस तरह के ट्रेड्स में। अगर ट्रेड लिया पहले तो स्टॉप लॉस होना चाहिए, ये चीज़ तो बिल्कुल क्लियर है, ये तो बेसिक फंडा है, बेसिक रूल है। पर अगर ट्रेड ले लिया, स्टॉप लॉस नहीं लगाया, आप कहीं इधर उधर थे, स्टॉप लॉस लगाने का मौका नहीं मिला या फिर आपकी हिम्मत नहीं हुई, अब यहाँ पे नुकसान हो चुका है, भाव जो है तिरपन तक पहुंच चुका है, तो आप क्या करते हैं इस सिनेरियो में या क्या करना चाहिए?